Hello friend, welcome back to AC trading Gyan. तो फ्रेंड आज हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं ioc share का टेक्निकल एनालिसिस। तो फ्रेंड यहाँ पे हम देख रहे हैं इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन स्टॉक पिछले तीन दिनों से यहाँ पर अच्छी खासी तेजी दिखा रहा है। यहाँ पर मैंने इसके पहले भी इसे कवरेज किया हूँ, आपको यहाँ पर मैंने बाइंग की रिकमेंडेशन प्रोवाइड कराई है सिक्सटी सेवन रुपीज़ पे। लेकिन फिर हमने देखा कि वहाँ पर स्टॉक बहुत ज़्यादा नैरो रेंज के अंदर यहाँ पर कामकाज कर रहा था और उस नैरो रेंज को फाइनली स्टॉक ने ब्रेक किया सेवेंटी रुपीज़ के ऊपर आके। यहाँ पर भी मैंने एक वीडियो पोस्ट किया था जब ये स्टॉक यहाँ पर काम कर रहा था सेवेंटी रुपीज़ पे। उस समय आपको मैंने बताया कि यदि यहाँ पर भी बाइंग कर रहे हैं तो डेफिनेटली यहाँ से स्टॉक ऊपर की तरफ बम्प करेगा, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा टाइम से स्टॉक क्या कर रहा है, एक रेंज के अंदर काम कर रहा है, बहुत ही नैरो रेंज में। यहाँ पर अपन देखते हैं ऊपर की तरफ स्टॉक आता है और यहाँ पे जो ग्रीन कलर की लाइन आपको दिखाई दे रही है, ये ग्रीन लाइन हमारी कौन सी लाइन है, तो ये दो सौ दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लाइन जो कि यहाँ पर ब्रेक होती हुई दिखाई दी है सेवेंटी टू के आसपास। उसके बाद आज हमने देखा कि स्टॉक सेवेंटी फाइव को भी ब्रेक कर चुका है। यहाँ पर आप देखिएगा अब आगे का क्या मूव हो सकता है, इस पर हम करेंगे चर्चा। यहाँ पर आपको बता दें जो चार्ट आपके सामने प्रेजेंट किया गया है यह है डे कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक दिन को रिप्रेजेंट कर रही है। अब आप यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर जो आपको स्टॉक दिख रहा है नाइन्टी रुपीज़ का प्राइस पॉइंट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यहाँ से आया है, कहाँ से, दो सौ दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से सपोर्ट लेकर के स्टॉक नाइन्टी रुपीज़ तक यहाँ पर आता हुआ हमें दिखाई दिया था। और इसके बाद स्टॉक में जब गिरावट होती है तो ये गिरावट स्टॉक को नीचे लेकर के आती है सेवेंटी फाइव तक। ये देखिएगा 75 तक गिरने के बाद स्टॉक वापस से 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर नहीं आ पाया। यहाँ पर थोड़ी कोशिश जरूर की थी। ये देखिएगा यहाँ पर स्टॉक ऊपर आता है और 200 दिनों की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की जो लाइन है यहाँ पर आप देखिए स्टॉक ने क्या किया, कंसोलिडेट किया, लेकिन फाइनली यहाँ से होती है गिरावट और ये गिरावट स्टॉक को लेकर के जाती है सिक्सटी सेवन रुपीज़ पे। ये देखिएगा इसके बाद हमने देखा वापस स्टॉक ऊपर आने की कोशिश करता है, लेकिन 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लाइन के ऊपर अभी तक स्टॉक नहीं आ पाया था। यहाँ पर स्टॉक ने एक रेंज बनाई है, 75 तक स्टॉक आपको आता हुआ दिखाई दिया, लेकिन इसके बाद स्टॉक वापस नीचे चला जाता है और नीचे कहाँ तक, तो आप देखेंगे सेवेंटी रुपीज़ तक की यहाँ पर गिरावट होती है। अब हमने यहाँ पर देखा सेवेंटी से सेवेंटी फाइव, सेवेंटी थ्री के बीच में स्टॉक यहाँ पर क्या करता है, एक नैरो रेंज के अंदर स्टॉक यहाँ पर प्ले करता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। ये देखिएगा यहाँ पर गिरावट होती है, ये देखिए इसके बाद फिर स्टॉक तेजी करता हुआ ऊपर जाता है, कहाँ तक, तो लगभग 75 के आसपास तक की तेजी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। ये देखिए फिर से गिरावट होती है, फिर से स्टॉक के अंदर आपको यहाँ पर तेजी देखने को मिल जाती है। अब हम देखते हैं स्टॉक में यहाँ से होती है गिरावट, और ये गिरावट स्टॉक को इस बार 67 के भी नीचे लाती है और यहाँ पर भी स्टॉक 65 पे सस्टेन करने के बाद अब स्टॉक की क्या कोशिश रही, यहाँ पर आप देखिए 67 को ऊपर ब्रेक करने की पूरी कोशिश यहाँ पर स्टॉक करता है, लेकिन फाइनली वापस से नीचे की तरफ चला जाता है स्टॉक। और यहाँ पर आप देखेंगे बहुत ज़्यादा नैरो रेंज के अंदर धीरे धीरे अप ट्रेंड स्टॉक यहाँ पर दिखा रहा था और मुझे लगता था कि यहाँ से स्टॉक डेफिनेटली ऊपर की तरफ जाएगा और उस समय जो आपको स्टॉप लॉस यहाँ प्रोवाइड करे गए हैं वो थे सिक्सटी फाइव रुपीज़ के। तो अब आपको यहाँ पर ध्यान रखना है अपने स्टॉप लॉस को आपको ऊपर की तरफ शिफ्ट करना है, कहाँ पर, तो आपको मैं रिकमेंड करूंगा अब अपने स्टॉप लॉस को सेवेंटी फाइव पे शिफ्ट कीजिए यदि आप ऑलरेडी यहाँ पर एंट्री कर चुके हो और आपकी पोजीशन प्रॉफिट में चल रही तो। और जो लोग यहाँ पर फ्रेश एंट्री की सोच रहे हैं उनको कहूँगा यहाँ पर भी आप फ्रेश एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि जो टारगेट मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ वो अभी भी ऊपर है। लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर स्टॉप लॉस बहुत छोटा सा मिलेगा as compare to target. Target आपको अच्छा खासा यहाँ पर बड़ा मिलने वाला है, लेकिन इस बात का आपको ध्यान रखना है कि क्वांटिटी का साइज उतना ही ले कि यदि स्टॉप लॉस भी आता है तो हम यहाँ पर बियर कर पाए। तो फ्रेंड देखिए 76 के आसपास अभी स्टॉक चल रहा है, यहाँ पर दो ब्रेकआउट मिल चुके हैं, एक मिला है 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लाइन पर और एक 75 के लेवल को भी। तो यदि यहाँ से स्टॉक ऊपर की तरफ जाता है तो नाइन्टी रुपीज़ का आपको यहाँ पर टारगेट मिल सकता है। ये देखिएगा नाइन्टी रुपीज़ के टारगेट के लिए आप यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। लेकिन नीचे की तरफ अगर हम बात करें तो नीचे की तरफ जो फ्रेश एंट्री ले रहे हैं उनको यहाँ पर सेवेंटी टू रुपीज़ का रखना होगा स्टॉप लॉस। सेवेंटी टू का स्टॉप लॉस मतलब लगभग चार रुपए का आपका स्टॉप लॉस यहाँ पर रहने वाला है। और जो लोग ऑलरेडी एंट्री कर चुके हैं उनकी पोजीशन ऑलरेडी प्रॉफिट में, तो उनको मैं कहूँगा अपने प्रॉफिट को सेव करने के लिए आपको यहाँ पर सेवेंटी फाइव का स्टॉप लॉस रख करके ऊपर की तरफ नाइन्टी रुपीज़ के टारगेट के लिए यहाँ पर आपको करना चाहिए वेट। तो फ्रेंड दोनों केस में यहाँ पर टारगेट तो सेम है, लेकिन यहाँ पर अभी एंट्री करने वालों के लिए स्टॉप लॉस सेवेंटी टू रखना, जिससे कि यदि कोई मार्केट के अंदर ऊपर नीचे कुछ होता है, कोई भी टाइप की उठापटक होती है, तो आपका यहाँ पर स्टॉप लॉस हंट ना हो जाए। तो फ्रेंड ये था हमारा IOC share को लेकर के टेक्निकल व्यू। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this video.